दोस्तों, सबसे पहले आपके पूरे परिवार को हमारी तरफ से दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं। जय माता लक्ष्मी। हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आप सभी लोग कैसे हैं यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखकर ज़रूर सेंड करें हमेशा की तरह। तो दोस्तों, आज का वीडियो है दीपावली कब है, 24 को है या 25 को है, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, किस मुहूर्त में आप पूजा करें जो बहुत ही अच्छा रहे, बहुत ही शुभ फल मिले, और ये सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देंगे। दोस्तों, इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। इस साल दीपावली का पर्व पंचांग के अनुसार कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को मनाया जाता है। इस बार साल सन 2022 में कार्तिक अमावस्या की तिथि 24 अक्टूबर दिन सोमवार के दिन दीपावली मनाई जाएगी। दोस्तों दोस्तों दीपावली का पर्व सुख समृद्धि और वैभव का प्रतीक है। दीपावली के पर्व पर लक्ष्मी जी की विशेष पूजा अर्चना की जाती है। मान्यता ऐसी है कि दीपावली पर विधि पूर्वक लक्ष्मी जी की पूजा करने से जीवन में यश वैभव बना रहता है और जीवन में धन की कमी दूर हो जाती है। दोस्तों, इसके साथ ही इस दिन गणेश जी की भी पूजा की जाती है। दोस्तों, तो आइए अब जानते हैं कि पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, किस मुहूर्त में आपको पूजा करना बहुत ही ज़्यादा शुभ होगा। दोस्तों दोस्तों इस दिन अमावस्या तिथि शाम पाँच बजकर सत्ताईस मिनट से शुरू हो रही है, जबकि अमावस्या तिथि की समाप्ति 25 अक्टूबर दिन मंगलवार को शाम चार बजकर अट्ठारह मिनट पर हो रही है। दोस्तों, दीपावली चौघड़िया मुहूर्त दिन का है ये, इसमें चार मुहूर्त हैं दोस्तों, अमृत, शुभ, चर और लाभ। तो सबसे पहले अमृत मुहूर्त की बात करते हैं। सुबह छः बजकर सत्ताईस मिनट से सात बजकर बावन मिनट तक रहेगा और शुभ का है नौ बजकर सोलह मिनट सुबह और सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगा दोस्तों। और चर का मुहूर्त है एक बजकर दोपहर में एक बजकर तीस मिनट से और दो बजकर चौवन मिनट तक रहेगा दोस्तों। ये दोपहर का मुहूर्त है और लाभ का मुहूर्त है दो बजकर चौवन मिनट शाम से शुरू होगा दोस्तों, चार बजकर अट्ठारह मिनट तक यह रहेगा। दोस्तों, दीपावली का चौघड़िया मुहूर्त रात का क्या है ये भी हम बता देते हैं आपको। इसमें भी चार मुहूर्त हैं, लाभ, शुभ, अमृत और चर। ये चार मुहूर्त हैं, इनकी भी टाइमिंग हम आपको बता देते हैं। लाभ है रात में दस बजकर बारह पाँच तक है दोस्तों, ये सुबह पच्चीस अक्टूबर तक रहेगा। और शुभ का है एक बजकर इकतालीस मिनट से शुरू होगा दोस्तों और तीन बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। अमृत का है तीन बजकर सत्रह मिनट से चार बजकर बावन मिनट तक रहेगा दोस्तों। और चर का है चार बजकर बावन मिनट से शुरू होकर छः बजकर अट्ठाईस मिनट पच्चीस अक्टूबर तक रहेगा दोस्तों। दोस्तों, लक्ष्मी पूजा का मुहूर्त शुरू होगा अट्ठारह बजकर चौवन मिनट बावन सेकेंड से शुरू हो जाएगा और बीस बजकर सोलह मिनट सात सेकेंड तक यह अवधि रहेगी दोस्तों। यानी कि आप एक घंटा इक्कीस मिनट तक लक्ष्मी पूजा का प्रावधान रख सकते हैं। आप इस समय में आप अपनी पूजा संपन्न कर लीजिए। उसके बाद प्रदोष काल शुरू हो जाएगा। प्रदोष काल का समय क्या है आपको बता देते हैं। सत्रह बजकर तैंतालीस मिनट और ग्यारह सेकेंड से शुरू होगा और बीस बजकर सोलह मिनट सात सेकंड तक रहेगा। वृषभ काल है अट्ठारह बजकर चौवन मिनट बावन सेकंड से शुरू होकर बीस बजकर पचास मिनट और तैंतालीस सेकंड तक रहेगा दोस्तों। तो यह है शुभ मुहूर्त जो हमने आपको बताया है, कब प्रदोष काल होगा और कब वृषभ काल होगा और लक्ष्मी पूजा का मुहूर्त शुभ कितना है और कितने बजे से कितने बजे तक रहेगा। तो दोस्तों, आशा करते हैं आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे, जो भी आपके प्रश्न रहे होंगे आपने सारा वीडियो में सुन लिया होगा, सब कुछ क्लियर कर लिया होगा। तो अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। और कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए bye bye and take care.